Hey guys, welcome back to this video. आज इस वीडियो पर हम BSA 6 semester physical chemistry के most important questions देखने वाले 2023 examination के लिए इससे पहले हमने यहाँ पर organic chemistry BSA 6 semester के important questions देखे थे वीडियो आप देख लिए लिंक में आपको निचे description box में देदूँगा तो इस वीडियो पर हम physical chemistry के देखेंगे, बाकी जो हमने lecture videos से इसके कर दिये, electrochemistry और 2-3 chapters हमने कर रखे यहाँ पर physical chemistry के अंदर, बाकी जो हमने नहीं कर रखे उसके notes मैं आपको telegram में provide कर दिये, वहाँ से जाके आप download कर सकते हो, link मैंने आपको नीचे telegram का दे रखा है, तो मैंन आपको नीचे दे रखा है, ठीक है, पहले वाला आपका बैन हो चुका है, इसलिए आपको इस telegram channel पर ही मिलेगा, तो देखो यहाँ आपर कौंसे important questions है, जितने भी questions मैंने आपके लिख रखे, previous year मैं आपके repeat हो रखे और आगे भी repeat होने की chances आपके जादा है, क्योंकि BSC में आपके previous year question सी maximum repeat होते है, तो इनको आपको देखने है अच्छे से, ठीक है, बाकि जो आपके previous year का paper है, 2022 का वो भी मैंने आपको telegram पर provide कर रहा है, तो देखो define the terms, यह आपके तीनो questions पूछा गया है, electrochemistry part 2 से, conductance, specific conductance क्या होता है, equivalent conductance क्या होता है, इनकी videos हमने detail पे पूरा दे नीचे दे रहा है, electrochemistry का वरना playlist tab में भी जाके वहाँ से देख सकते हो, ठीक है, electrochemistry का आपको पूरा playlist राम पर मिल जाएंगा, सब कुछ आपने discuss कर रहा है, तो conductance के definition, specific conductance हो गया, equivalent conductance हो गया, और आपके जो infinite dilution पे जो चीज़े होती है, वो बार हमने सब discuss आपकर कर रहा है, question 2 है, आपका discuss the effect of dilution on specific conductance and equivalent conductance, यह दूना आपसे एक साथ भी question पूछ जा सकता है, यह इस तरीके से पूछ जा सकता है, कि आपको discuss करना है, dilution का effect, specific conductance पे और equivalent conductance पे, ठीक है, तो यह जो conductance की topics है, जितने भी यह सब के सब आपके important है, second है आपका, third है आपका, define transport number, transport number क्या ह होता है, describe the moving boundary method and hit drops method for the determination of transport number, तो transport number की video हमने पूरी देख रखी है, तो आपको प्लेइस्ट मिल जाएगा, बाकि यह आपका, इसमें दोनों में से एक पुछा जा सकता है, या तो आपसे moving boundary method पूछा जा सकता है, या तो आपसे hit drops method पूछा जा सकता है, दोनों आपको बढ़क पढ़के जाने ही है, क्योंकि कुछ भी आ सकता है, पिछली बार आपका moving boundary method आये था, तो कुछ भी आ सकता है, आपको दोनों पढ़के जाने, दोनों easy है, इसकी video से हमने देख रहा है कि आप देख सकते हो, आप 15-20 मिनिट के आपकी वीडियो से दोनों, तो वो आपको हाँ पर समझ में आ जाएगा, दोनों topic, easy है transport number, ठीक है, तो यह पूरा topic आपसे question 3 वाले जो पूछा गया है, यह transport number से ही पूछा गया है, और इतने ही पर ही आपको जो पूरा transport number हो खतम हो जाते है, ठीक है, यह दो methods होगे आपके, और transport number की definition होगी, और किस तरह के से हम दोनों method से transport number निकालते, बस, question 4 ते आपका derive phase rule equation, phase rule equation क्या होती है, derivation किस तरह के से होता है, वो आपको बताने है, और explain the meaning of each term with example, तो आपके phase rule पे, जो आपके component, phase, वो सब आपके पास degree of freedom, जितने भी जीज़े आपके equation पे रहती है, उसका मतलब क्या है, पहले तो आपको derive करना है उसको और हर एक meaning का मतलब क्या है, किस तरह के से हो equation आपको derive हो रही है, वो आपको बताने है महाँ पर, ठीक है, question 5 ते आपका define the electromagnetic radiations, EMR क्या होता है, list the different types of electromagnetic radiation along with their frequency ranges, write selection rule of spectroscopy, तो यह आपके physics से question quantum mechanics साब कह सकते है, question आपसे पूछा गया, electromagnetic radiation का, तो इसको आपको बताने है, डेटे आपकी चीज़े same है, या तो आपने अलग से पढ़ा है, chemistry पर, आपनी बुक से, या किसी भी reference बुक से, तो आप वहाँ से यह चीज़े लिख सकते हो, ठीक है, तो इसमें आपको electromagnetic radiation क्या होता है, पहले वो define करना है, फिर जितने भी आपकी electromagnetic radiation होते है, visible वाले होगे, फिर आपको हाँ पर बताने है, उनकी frequency ranges भी आपको साथ में पता होनी चाहिए, ठीक है, तो यह आपको अच्छे से पढ़के जाने है, और साथ में आपको selection rules भी लिखने, spectroscopy के, question 6 ते आपका state and explain the heisenberg uncertainty principle, यह तो लगबग सभी ने पढ़ा होता है, physics में भी होता है, chemistry में भी है तो इसकी वीडियो में बना रखी है, वो ऐसे वो quantum mechanics की है, लेकिन फिर भी आपके लिए यहाँ पर helpful होगी, ठीक है, question 7 ते आपका derive ostwald's dilution law and explain what are its limitations, तो ostwald dilution law क्या होता है, और आपके उसके limitation क्या है, वो आपको बताने है, question 8 है, scrondanger wave equation आपको बतानी है and discuss its application and importance, तो scrondanger wave equation में दो equation है, time dependent और time independent उसमें से आपको एक ही करनी है, इसकी वीडियो हमने देख रखी है, तो वो शाहिद मुझा भी clear नहीं कि time dependent है, time independent है, वो वीडियो आप देख सकते हो, scrondanger वाली, उसमें बता रखा है कि आपका time dependent वाली equation है, फिर भी मुझे clear नहीं है, अगर मुझे देखक के जानी है, एक ही आपको करनी है, शायद हो time dependent वाली है, जो आपको यहाँ पर derive करनी है, ठीक है, और यह वीडियो समें दोनों देख रहे है, time dependent, time independent पे, quantum mechanics के अंदर, तो वो वीडियो आप देख सकते हो, same derivation है आपका, ठीक है, बाकि इसके साथ, derivation के साथ आपको इसके application औ इंपोर्टेंस ही पुछेगी है, तो यहाँ पर आपको यह पता होना चाहिए, question 9 था, अपका, what do you understand by dual nature of the matter, derive the d-Brogly equation, तो d-Brogly के बारे में जितना भी कुछ आपने पड़ा हुआ है, physics है, physics अगर आपके पास तो आप अराम से कर लोगे, question को, आपको यहाँ पर derivation करना है d-Brogly का, उसके बाद आपको dual nature metric बारे में पूरा चीज आपको लिखनी है, तो lambda equals to h upon mv, जो आपकी equation रहती है, इसको derive भी करना है, साथ में इसके बारे में लिखना भी है, ठीक है, तो अगर आपका physics है, PCM है आपके, तो आप अच्छा कासा इस में लिख लोगे, वरना अगर आपने बुक से पढ़ा हुआ है, कई से पढ़ा हुआ है, क्योंकि d-Brogly का अपनी वीडियो तो बना रहा है, physics में, quantum mechanics में, अगर आपने वो भी देखा हुआ है, तो वहां से easily आप 2 या 3 पन्य आप अराम से यहाँ पर, उससे भी ज्यादा पन्य आप लिख सकते हो, अगर आप अच्छे से लिख होगे, तो बाकी आप इसमें dual natural matter के बारे में भी अच्छा खासा लिख सकते हो, यह बहुत इंपोर्टन है, आपका यह नोर्स में आपको दे रखा है, पीडिएफ में, तो यह आपका most important है, इसको आपको अच्छे से देखना है, च्छे साथ प constant हम कैसे करते हैं, वो चीजी पता होनी चाहिए, इलेक्रोचेमिस्ट्री को क्वेशन है, क्वेशन क्वेशन था आपका यूजिंग phase rule equation, draw the phase diagram off, अब देखो यहाँ पर पर आपने तीनों लिख रहा है, water system भी लिखा है, silver system भी लिखा है, और lead silver system भी लिखा हुआ है, ठीक है लेकिन कोई भी एक आपसे पुछे जा सकते है, कोई भी दो आपसे पुछे जा सकते है, तीनों आना मुश्किल है क्योंकि बहुत बड़े-बड़े है, तो पूरा तो नहीं पुछे जाएगा, लेकिन आपसे एक या दो पुछे जा सकता है, ठीक है, एक तो पक्का पुछे आइगा लेकिन दो बी आपके आ सकते हैं, तो कोई भी दो आपको यहां पर बता होना ही चाहिए लेकिन तेन दे रखे यह अमनें 2 तो हमनें discuss कर रहे है हम ने discuss नहीं कर रहे है इसके notes में आपको दे दूंगा, notes मैंने बनाए थे इसके, तो मैंने आपको पर आए कर रहे थे पहले प्रिवेस यहर पर तो इसके नो हमने अभी तक फेस का चेप्टर नहीं कर रहा है तो इसके जो नोट से हो पाया तो मैं इस बीच में फेस का एक बना दूंगा वरना नोट साब ले सकते हैं उसमें पुरा यह तीनों सिस्टम को वहाँ पर मैंने में आजाएगी इसमें थर्टेंथ है आपका determination of determine pH of a solution with the help of hydrogen electrode hydrogen electrode की help से हमें pH बताने स्वल्यूशन का फॉर्टेंथ है आपका यह लास्ट कोश्चन है आपका define different different type of operators in quantum mechanics तो quantum mechanics पे जितने भी आपके operators है हर्मिशन operator हो गया लीन operator हो गया बहुत सरे आपके operators आते परेटी operator हो गया तो जितने भी आपके operators है यहाँ पर वह आपको सब बताने है आप पाच्छे operators है आपके तो वह हमने quantum mechanics की वीडियो से डिसक्स कर रहे एक काम करूंगा मैं quantum mechanics की playlist का लिस्ट लिंक भी आपको नीचे म में भी सेम है और physics में भी सेम है ठीक है तो वह आप यहाँ पर access कर सकते हो नीचे मैंने आपको link दे रहा है तो वहाँ से आप पता लगा सकते हो ठीक है तो यह थे आपके physical chemistry के most important questions पाकी इसके जो notes की PDF है उसका link मैंने आपको telegram पर दे रहा है telegram का link आपको नीचे मिल नीच है और इसके आप important questions देखें नीच है तो वह भी लाइक दिस video थैंक यू फर रोचिंग दिस video